Hi everyone, welcome to daily one question practice series for CSIR NET LIFESCIENCE 2023। आइए वीडियो शुरू करते हैं, देखते हैं कौन से क्वेश्चन को आज हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो आज की वीडियो में जो क्वेश्चन हमारे सामने है वो आया है यूनिट नंबर 8 यानी जेनेटिक्स से। यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन दिया है, उसके चार ऑप्शन दिए हैं, पूछा है कौन सा सही है। तो सबसे पहले क्वेश्चन को आराम से रीड करेंगे, सोल्व करेंगे और फिर अपने आंसर को टिक करेंगे। ठीक है, क्वेश्चन लिखा है the pedigree given below represent the genotype at four different loci for the children in the generation third. Generation third के अंदर यहाँ तीन जनरेशन देके रखी है, 1 2 3। तो थ्री जनरेशन के अंदर ये चार इंडिविजुअल हैं और ये इनका जीनोटाइप है। Which one of the given genotype is likely to represent the genotype of individual second one. इन सबका इस्तेमाल करके आपको बताना है कि सेकंड जनरेशन का जो फर्स्ट इंडिविजुअल है उसका जीनोटाइप क्या होगा। ठीक है, और ये चार जो ऑप्शन दिए थे इनमें से कोई एक है वो बताना है। ठीक है, तो क्वेश्चन हमने रीड कर लिया है, समझ भी लिया है, अब इसको सोल्व करने की बारी है। तो देखो यहाँ पर थर्ड जनरेशन दे रखी है, 1 2 3। सबसे पहले फर्स्ट जनरेशन में ये फीमेल है, ये मेल है। जो सर्कल में होता है वो फीमेल है, जो स्क्वायर में है वो मेल है। इन दोनों के बीच मेटिंग हुई तो यहाँ से एक मेल आया। इस मेल ने जब इस फीमेल के साथ में मेटिंग किया तो यहाँ पर चार इंडिविजुअल आए हैं, जिसमें कि दो फीमेल हैं और दो मेल हैं। तो यहाँ पर ये जो फीमेल है इसका जीनोटाइप बताना है इनका इस्तेमाल करके। अब देखो हमारे अंदर जो जितना भी जीनोम है यानी हमारे क्रोमोसोम जो है उनमें एक कॉपी होती है हमारी मदर से और एक कॉपी होती है हमारे फादर से। ऐसे अगर सेक्स क्रोमोसोम की बात करें तो अगर कोई फीमेल है तो उसमें एक्स एक्स क्रोमोसोम होते हैं, एक एक्स आता है फादर से, एक एक्स आता है मदर से। अगर मेल की बात करें तो उसमें एक्स वाई क्रोमोसोम होते हैं, जो कि एक्स आता है फीमेल से यानी उसकी मदर से और वाई आता है मेल से यानी उसके फादर से। तो यहाँ पर इन दोनों के इंडिविजुअल ये हैं, तो हम इनको एनालाइज करके भी इसका जीनोटाइप बता सकते हैं। क्वेश्चन में भी यही पूछा है। ठीक है, तो सबसे पहले देखो इन दोनों की मीटिंग से दो फीमेल मिली हैं और दो मेल मिले हैं। तो फीमेल के अंदर होता है एक्स एक्स क्रोमोसोम, यानी यहाँ पर ये जो दो कॉपी देके रखी है इसमें एक एक्स मदर का है, एक एक्स फादर का है। यहाँ पर भी दो कॉपी है, इसमें एक एक्स का है, एक मतलब एक एक्स मदर का है, एक एक्स फादर का है। यहाँ पर ये जो मेल है इसमें केवल एक ही कॉपी देके रखी है, वो आइदर मेल का एक्स, मेल का वाई हो सकता है या फिर फीमेल का एक्स हो सकता है। यहाँ पर भी जो फोर्थ मेल है इसमें भी केवल एक ही क्रोमोसोम दिया है, ये या तो वाई हो सकता है जो कि फादर से आए या तो एक्स हो सकता है जो कि मदर से आए। हमें क्वेश्चन में मदर का जीनोटाइप फाइंड आउट करना है, तो हमें केवल मदर के ही क्रोमोसोम को फाइंड आउट करना है और उसको देखना है कि कौन कौन सा जीन वहां पर है। ठीक है, तो देखिए हमें कैसे पता लगेगा कि इसमें कौन सा एक्स मदर का है, कौन सा एक्स फादर का है, और यहाँ हमें कैसे पता लगे कि ये जो क्रोमोसोम दिया है ये आइदर एक्स है या वाई है। चलिए इसके बारे में मैं आपको बता देती हूँ। देखो आपने सुना होगा कि जब जो जर्म सेल होते हैं हमारे अंदर उनसे गैमेट बनता है, लेकिन गैमेट बनने के लिए एक सेल डिवीजन होती है जिसका नाम है मियोसिस। तो मियोसिस के थ्रू ही एक जर्म सेल से गैमेट बनता है। तो ये जो मियोसिस होती है उसमें एक प्रोसेस है that is called recombination. तो जब भी गैमेट बनते हैं उससे पहले रिकॉम्बिनेशन होता है ताकि वेरिएशन हो सके, थोड़े अलग टाइप की चीजें बन सके। तो इस अलग टाइप के लिए वहां पर वेरिएशन होता है। तो ये जो रिकॉम्बिनेशन है इसका एक रूल ये है कि हमेशा होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में ही रिकॉम्बिनेशन होगा। रिकॉम्बिनेशन में क्या होता है कि एक क्रोमोसोम पर जितने भी जीन हैं जैसे ए बी सी डी है, तो वे ए बी सी डी ही रहते हैं, उनकी पोजीशन भी सेम रहती है, लेकिन जो एलील होते हैं वो चेंज हो जाते हैं। जैसे हमने मेंडल वाले केस में पढ़ा है कि टोल के लिए कैपिटल टी होता है और ड्वार्फ के लिए स्मॉल टी होता है, तो वहां पर जीन तो एक है, that is height के लिए है, लेकिन उसके एलील डिफरेंट हो जाते हैं। तो रिकॉम्बिनेशन में भी सेम ऐसा ही है कि जो जीन का नंबर है क्रोमोसोम पे वो सेम रहेगा, उनकी जो पोजीशन है वो भी सेम रहेगी, लेकिन जो एलील होते हैं वो चेंज हो जाते हैं, एक्सचेंज हो जाते हैं दोनों के बीच में। इस तरीके से रिकॉम्बिनेशन होता है। तो फीमेल के अंदर तो जितने भी क्रोमोसोम है, आइदर वो नॉन सेक्स क्रोमोसोम है या फिर सेक्स क्रोमोसोम है, सब में रिकॉम्बिनेशन होता है। यहाँ पर जो एक्स एक्स क्रोमोसोम है उसमें भी रिकॉम्बिनेशन होता है। लेकिन मेल के अंदर अगर बात करें तो वहां पर जो नॉन सेक्स क्रोमोसोम है, जो 22 पेयर है, उन सभी में तो रिकॉम्बिनेशन होता है, लेकिन जो सेक्स क्रोमोसोम है यानी एक्स और वाई है उनमें रिकॉम्बिनेशन नहीं होता, क्योंकि वो होमोलोगस क्रोमोसोम नहीं है। तो वहां पर मेल से जो एक्स आएगा वो एज it is आएगा जैसे कि फादर के अंदर है, या फिर अगर दो मेल को कंपेयर करें तो उन दो मेल के बीच में जो क्रोमोसोम बिल्कुल सेम जीन को रखता होगा, यानी वो मदर से आया, वो फादर से आया होगा, क्योंकि फादर में रिकॉम्बिनेशन नहीं होता। और जो मदर से क्रोमोसोम आते हैं वहां पर आपको एलील के अंदर चेंज मिलेगा, क्योंकि वो रिकॉम्बिनेशन होकर आए हैं। I hope आपको ये बातें समझ आई होंगी। अगर ये समझ आई है तो अब हम आराम से बता सकते हैं कि यहाँ पर कौन सा क्रोमोसोम मदर का है, कौन सा फादर का है। चलिए एक बार देखते हैं। यहाँ फर्स्ट फीमेल की बात करूं तो दोनों ही एक्स क्रोमोसोम होंगे, एक फादर से आया होगा एक मदर से आया होगा, लेकिन डिफरेंस ये है कि जो फादर से आया होगा वो एग्जैक्ट आया होगा और जो मदर से आया होगा वो थोड़ा रिकॉम्बिनेशन होकर आया है। तो इन दोनों फीमेल को अगर हम कंपेयर करते हैं तो यहाँ पर जो सेकंड कॉपी है that is A to है, बी वन है, सी टू है, डी वन है, A two B one C two D one दोनों बिल्कुल एग्जैक्टली सेम है। तो ये कहाँ से आए होंगे, फादर से आए होंगे, क्योंकि फादर में रिकॉम्बिनेशन नहीं हुआ, तो जो जीन का पोजिशन है, जो जीन के एलील है वो बिल्कुल सेम है। तो ये जो एक्स क्रोमोसोम है इसको मैं एस एक्स एम से लिख देती हूँ, क्योंकि ये मदर सॉरी इसको हाँ मेल से आया है तो इसको मैं एक्स एम लिख सकती हूँ। ये भी क्या है, एक्स एम है। जो दूसरी कॉपी है, इस साइड वाली जो कॉपी है, इसमें ए वन है, बी वन है, सी वन है, डी वन है, लेकिन इसमें ए वन है, बी टू है, सी टू है, डी टू है, यानी यहाँ पर रिकॉम्बिनेशन होकर आया है। तो ये जो एक्स है ये फीमेल का है, तो इसको एक्स एफ लिख देते हैं, इसको भी एक्स एफ लिख देते हैं। सेम यहां पर अगर बात करते हैं तो ये एक्स है या वाई है, इसमें भी देख सकते हैं A one B one C two D one, A two B two C one D one, यानी जो एलील की पोजीशन है, जो एलील है वो डिफरेंट है दोनों में। तो मतलब ये कौन सा होगा, ये एक्स ही होगा, ये भी एक्स ही होगा, क्योंकि अगर ये वाई होता तो दोनों बिल्कुल सेम होते, लेकिन ये वाई नहीं है, ये एक्स है। तो हमें इन चारों को ही कंपेयर करना पड़ेगा अगर हम मदर का जीनोटाइप देखना चाहते हैं तो। ठीक है, कौन कौन से चारों हैं, दोनों तो होंगे मेल के और फीमेल के वो जो कि मदर से आए हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो मेल के अंदर एक्स है उसमें क्या है। देखो ए वन है, ए टू है, यानी मदर के पास ए वन भी होगा और ए टू भी होगा, तभी तो ये चिल्ड्रंस के अंदर आया है। ऐसे बी वन है, बी टू है, यानी मदर के पास बी वन भी है और बी टू भी है। ऐसे ही सी वन है, सी टू है, यानी मदर के पास सी टू भी है और सी वन भी है। फोर्थ है डी वन डी वन, यानी यहाँ ये कह रहा है कि मदर के पास केवल ही डी वन है, लेकिन हमें ये भी चेक करना पड़ेगा। इसमें देखो ये है फीमेल का, ये है फीमेल का, ए वन है, ए वन है, यानी ए वन हमने कर भी रखा है कि मदर के पास ए वन है, बी वन है, बी टू है, बी वन है, बी टू है, ओके।
सी वन है, सी टू है, सी वन है, सी टू है, यहाँ पर डी वन डी टू भी दे के रखा है, मतलब मदर के पास डी टू भी है, हालांकि यहाँ नहीं आया है ये अलग बात है, लेकिन डी टू भी है मदर के पास, तभी तो इनके पास आया है। तो यहाँ पर डी वन भी है और डी टू भी है, तो मदर का जो जीनोटाइप है वो कुछ ऐसा होगा कि उसके पास ए वन भी है, ए टू भी है, बी वन भी है, बी टू भी है, सी वन भी है, सी टू भी है और डी वन भी है, डी टू भी है, ठीक है। क्योंकि देखो मदर के पास अगर डी वन डी वन ही होता, जैसे मानो ये डी वन डी वन है, तो उसके जो प्रोजेनी होते हैं उनमें डी वन डी वन ही आता है ना, लेकिन यहाँ पर डी टू भी दिया हुआ है तो उसका मतलब मदर के पास डी टू भी है। डी वन डी वन चला गया है मेल के अंदर और डी वन और एक डी टू गया है फीमेल के अंदर, अलग अलग फीमेल्स के अंदर। तो हमारा सही आंसर ये होगा। चलिए देखते हैं ये कौन से इसमें दिया हुआ है, एक मिनट रुकिए, ओके यस, तो देखो फर्स्ट ऑप्शन में दिया है कि ए वन है, मतलब ए टू ए टू है, लेकिन ये गलत हो गया है, ए वन भी होता है तो ये कट जाएगा। सेकंड में दिया है कि ए वन ए वन है, तो ये भी गलत है क्योंकि ए वन भी है ए टू भी है, तो ये भी कट जाएगा। ए वन है, ए टू है, बी वन है, बी टू है, बी सी वन है, सी टू है, डी वन है, डी टू है। एग्जैक्टली जो थर्ड ऑप्शन है will be the right answer. और फोर्थ में दिया है कि ए वन है, ए टू है, बी वन है, बी टू है, सी वन है, सी वन है, सी टू नहीं दिया है, तो ये भी गलत हो जाएगा। यानी third option will be the right answer for this question. I hope आपको ये समझ आया होगा क्वेश्चन, लेकिन अभी भी अगर कोई डाउट है तो आप कॉमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। Till then bye bye, take care.